नमस्कार, IDTV indradhanush में आपका स्वागत है। मैं शालीन अपूर्व एक बार फिर हाजिर हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम Face to Face लेकर। आज के इस कार्यक्रम में हमारे साथ एक ऐसे मेहमान हैं जिनकी लोकप्रियता से सिर्फ रांची और झारखंड ही नहीं बल्कि बॉलीवुड से लेकर साउथ इंडिया तक चकाचौंध है। हमारे साथ हैं झारखंड के गोड्डा जिले के पत्थलगामा से निकलकर मुंबई और बॉलीवुड में पहचान बनाने वाले Rupesh Mishra जी। Rupesh Mishra जाने माने प्लेबैक सिंगर हैं। इन्होंने न सिर्फ हिंदी बल्कि विभिन्न राज्यों की 19 भाषाओं में 3000 से ज़्यादा गाने गाए हैं। ये झारखंड का नाम पूरे देश में रोशन कर रहे हैं और इन्होंने ऐसे ही यह मुकाम हासिल नहीं किया है, बल्कि इनकी सफलता के पीछे संघर्ष की एक लंबी दास्तान है, जिसके बारे में खुद इनकी जुबानी सुनना ही बेहतर होगा। जी नमस्कार रुपेश जी।
नमस्कार सर, आईडीटीवी के सभी दर्शकों को मेरा प्रणाम, जोहार और नमस्कार, प्रणाम, जोहार।
जी। किसी भी सवाल के पहले मैं आपकी जुबानी इस संगीत के सफ़र में के बारे में जानना चाहूँगा कि आप आपकी ये सफ़र शुरुआत कहाँ से हुई और कैसे हुई?
देखिए, संगीत जो है ये एक साधना है और गॉड गिफ्ट है।
जी बिल्कुल।
ये ऊपर वाले का एक then है जो बहुत कम लोगों को भगवान इस चीज़ के लिए चुनते हैं।
जी।
तो उसमें एक नसीबदार इंसान मैं भी हूँ। मुझे भी भगवान ने संगीत के लिए बनाया इस पृथ्वी पे कि मैं संगीत के माध्यम से कुछ समाज को दे सकूँ, कुछ लोगों का दिल जीत सकूँ, लोगों का आशीर्वाद पा सकूँ।
जी।
जी।
अच्छा। अच्छा, तो ये मेरा ये कहना था कि ये सफ़र आपकी कहाँ से शुरुआत हुई? आप गोड्डा से बिलोंग करते हैं और आप सीधे मुंबई फिल्म इंडस्ट्री में आपने एक अच्छी जगह बना ली, तो हम जान हम ये जानना चाहेंगे कि आप अपने विस्तार से थोड़े से पूरे सफ़र के बारे में, शुरुआती सफ़र के बारे में बताएं और जहाँ से फिर आपने मुकाम हासिल किया उसकी जानकारी हमारे श्रोता को और बहुत सारे ऐसे लिसनर्स भी होंगे जो आपसे प्रेरित होना चाहेंगे होंगे, उनको एक गाइडेंस मिलेगी।
जी। जी, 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 जी। जी, जी। देखिए, कहानी तो बहुत बड़ी है, लेकिन मैं शॉर्टकट में कुछ बताऊं।
जी।
पीढ़ी दर पीढ़ी लोग आगे बढ़ते हैं और हम भी वैसे स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़े हैं।
अच्छा।
हम एक छोटे से गांव गोड्डा जिला के पत्थरगामा एक प्रखंड है, वहाँ के हम निवासी हैं, वहीं के रहने वाले हैं, जो झारखंड में ही स्थित है।
जी जी।
मेरी पढ़ाई लिखाई सब यहीं से हुई। मेरे घर में सब लोग गाना अच्छा गाते हैं, लेकिन किसी ने उसे प्रोफेशन के तौर पे नहीं बनाया।
जी।
सब लोग शिक्षा लाइन से बिलोंग करते हैं।
बिल्कुल।
लेकिन मैंने सोचा कि क्यों ना कुछ अलग किया जाए, क्योंकि मैं बचपन से ही जो मेरा जो सोच रहा है ना, कुछ अलग करने का रहा है।
बिल्कुल। जी।
जैसे लोग आजकल लोग क्या कर रहे हैं, फलाने ने वो किया तो वो उधर ही जा रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म। जी जी जी।
मेरा सोच बिल्कुल अलग है।
बिल्कुल।
मैं यदि उधर जाऊंगा तो मैं भी कहीं ना कहीं भीड़ में एक लाइन का शिकार हो जाऊंगा, लाइन में लगा रहूंगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
मैं यू टर्न चलता हूँ अपोजिट।
बिल्कुल।
मेरा सोच ये है, मेरे घर वाले चाहते थे कि हम भी कोई बड़ा अधिकारी बने।
यानी आप भेड़ चाल में बिलीव नहीं करते।
हम भेड़ चाल में बिलीव नहीं करते, हम अपने चाल में चलते हैं, कछुए वाली चाल में चलते हैं, लेकिन अच्छे से कोशिश करके आगे बढ़ते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। बहुत अच्छी बात है। मुंबई की फ़िल्म इंडस्ट्री एक समुद्र है, जैसा कि माना जाता है।
जी।
वहाँ पे आपने अपनी करियर की शुरुआत कैसे की? कहाँ से आपने शुरू शुरू किया?
देखिए, हम पहले स्कूल में, कॉलेज में गाना गाते थे कहीं-कहीं स्टेज पे, तो हमारे जो टीचर और हमारे गुरुजन थे सब हमें सपोर्ट करते थे, प्रेरित करते थे और आशीर्वाद देते थे।
जी। जी।
फिर ऐसे ईटीवी का एक कार्यक्रम चालू हुआ कैंपस कर, हाँ ईटीवी काफ़ी पॉपुलर था।
ईटीवी जी। जी।
जैसे IDTV है वैसे ईटीवी भी है।
जी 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 जी। ईटीवी सबसे बड़ा प्रोडक्शन यूनिट था, प्लेटफॉर्म था, बिल्कुल।
एक प्लेटफॉर्म था पहले जी, तो उसका कार्यक्रम था, तो उस कार्यक्रम में कॉलेज के तरफ से मैंने गाया था, तो काफ़ी दर्शकों ने पसंद किया।
अच्छा।
और वो जो मेरा जो गाना था और साथ-साथ मैं एक इंस्ट्रूमेंट भी प्ले करता था, माउथ ऑर्गन, तो वो उसके प्रोमो में लगाया गया।
अच्छा अच्छा।
मतलब वो कार्यक्रम जब जब चलता था तो प्रोमो में हमारा वो गाना आता था। और उस दौर में आज से 25 साल पहले टेलीविज़न बहुत मायने रखता था।
जी। जी जी।
आज तो सोशल मीडिया भी आ गया, तो कहीं ना कहीं टेलीविज़न का थोड़ा मतलब पैरेलल हो गया मामला, लेकिन उस उस दौर में बहुत बड़ी बात थी।
बिल्कुल बिल्कुल। ये ये कब हुई आपके साथ?
ये लगभग मैं बता रहा हूँ नाइन्टी नाइन या टू थाउजेंड ईस्वी की बात है, दो हज़ार, दो हज़ार ईस्वी की बात है।
अच्छा। बीस से पच्चीस साल हो गया।
जी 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 जी
बिल्कुल बिल्कुल। तो उसके द्वारा आपको वहाँ पे शुरुआत हुई।
जी। तो लोगों ने देखा और लोगों ने देखा, उससे बड़ा मेन चीज़ है कि मेरा मनोबल बढ़ा।
हाँ हाँ हाँ। जी जी।
आज यदि कोई कलाकार कोई काम कर रहा है और आप उसको यदि उसके काम की तारीफ करें, आप उसका पीठ थपथपाएं, तो क्यों नहीं आगे, वो मोटिवेट होगा, वो आगे बढ़ेगा, वो प्रोत्साहन उसको मिलना मिलते रहना चाहिए।
बिल्कुल। प्रोत्साहित होता है, बिल्कुल। ज़रूर ज़रूर।
लेकिन हमारे यहाँ एक कमी है, मैं बताता हूँ, जिसमें कहीं ना कहीं माँ बाप भी जिम्मेदार हैं इसके लिए।
जी।
माँ बाप ने कभी ये नहीं देखा कि मेरा बच्चा करना क्या चाहता है।
जी।
आप उसके ऊपर डायरेक्ट आप थोप देंगे कि तुम ये करो, उसे इंटरेस्ट ही नहीं है, तो वो नहीं होना चाहिए।
हम्म हम्म।
बच्चे का इंटरेस्ट देखते हुए माँ बाप को भी चाहिए कि अपने बच्चे को वो भीड़ में ना खड़ा करें, मेरे हिसाब से।
जी जी। जी।
नहीं, मैं आपने सही कहा, लेकिन क्या है कि हमारे झारखंड में एक्सपोज़र की कमी है शुरुआत से, और अब धीरे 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 लोग जब से झारखंड बनी एक्सपोज़र मिल रहे हैं, कनेक्टिविटी बढ़ रही है, सारे सोशल मीडिया का ज़माना आ गया है, तो अब लोग धीरे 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 जागरूक हो रहे हैं, निचले पायदान तक भी लोग सब जागरूक हो रहे हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल होना चाहिए। बिल्कुल।
लेकिन आप जिस समय की बात कर रहे हैं उस समय तो कम्युनिकेशंस के बहुत सारे कम माध्यम थे जिसमें कि आपने उस टैलेंट हंट में शुरुआत की।
बिल्कुल।
इसके बाद आपको मुंबई फिल्म इंडस्ट्री में पहला ब्रेक कब मिला?
मुंबई फ़िल्म इंडस्ट्री जैसे मैं गया तो वहाँ पे मैं तो पहले भटकता था।
जी।
चूँकि मेरा कोई बैकग्राउंड मेरा मैंने अब मैं थोड़ा डिटेल में बताता हूँ शॉर्टकट में कि हमारे गाँव के एक हमारे मित्र थे संजय करके, हम लोग साथ में वहाँ से गए, पटना पहुँचे, पटना सुपरफास्ट में एक चालू डब्बा का ट्रेन का टिकट कटाए और एक ही ट्रेन चलती थी राजेंद्र नगर एक्सप्रेस और वो भी शायद उसी समय चालू हुई थी।
कैसे चले गए आप? मतलब हम ये पूरी डिटेल से जानना चाहेंगे क्योंकि जी जी। जी, उस समय एक ही ट्रेन चला चला करती थी। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल। जी जी।
तो ट्रेन में जगह नहीं मिली और हम लोग बड़े अच्छे बिहार झारखंड में आपको पता ही है लोग कितने अच्छा खाता पीते घर से रहते हैं अच्छे से, बढ़िया से रात में आराम से आठ बजे खाना खा के नौ बजे गद्दे में आराम से सोते हैं।
हम्म जी। जी।
अब वो दौर जो था, हम भी वैसे ही थे पहले।
बिल्कुल।
वो ट्रेन में खड़ा खड़ा बॉम्बे तक हम गए, हमारा रिजर्वेशन नहीं था।
जी।
अब सोने को जगह नहीं, कुछ नहीं, लेकिन एक अंदर जो फिल्मी कीड़ा था वो था, उसके माध्यम से आगे बढ़ते चले गए।
जी। हाँ हाँ हाँ।
माँ मुंबा देवी के शरण में, माँ योगिनी के यहाँ पे हम लोग पले बढ़े या मुंबा देवी ने हमें पाला, तो मुंबा देवी के शरण में चले गए।
जी। जी जी। जी।
स्टूडियो घूमते रहे, लोग मिलते रहे, कभी कुछ लोग भटकाते भी हैं, गुमराह भी करते हैं, अरे ये मत करो, ये मत करो, अरे तुम क्या गाओगे, तुम्हारा का पेट देखा इतना मोटे हो, ये बहुत सारी चीज़ें सुने हमने भी, ताने सुने, बहुत सारी चीज़ें।
जी बिल्कुल। बिल्कुल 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 बिल्कुल।
लेकिन हमने ये देखा कि नहीं, जब हम आए हैं तो हमें कुछ करना है, और आए हैं ऐसा हमारे पिताजी ने तो स्टूडियो खोल के हमें दिया नहीं था वहाँ पे कि हमें जाते ही काम मिल जाएगा तुरंत, तो हमें तो स्ट्रगल करना ही पड़ेगा।
सही बात है बिल्कुल। हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
और मेरी स्थिति खराब यदि हम अपने घर में किसी को कहते हैं तो घर वाले बोलेंगे वहाँ क्या कर रहे हो, यहाँ आओ, यहाँ भी किसी मास्टरी का फॉर्म भरो या नौकरी के लिए घूमो।
हम्म हम्म। जी जी। जी।
वो मुझे करना नहीं था। मुझे भगवान ने जब कला दिया है तो हमारा काम था उस कले कला को पकड़ करके कुछ अच्छा करने का, और वही मैं करने की आज तक सर कोशिश कर रहा हूँ।
जी। जी। जी जी।
भगवान ने सफलता दी है और देते रहते हैं, और इसका तो स्ट्रगल का तो कोई ये नहीं होता है, स्ट्रगल तो चलते रहता है।
नहीं सही बात है। मैं वही पूछ रहा था कि आपका पहला शुरुआत कहाँ से शुरू हुआ बॉलीवुड फ़िल्म इंडस्ट्री का?
मेरा पहला शुरुआत जो है, पहले एल्बम इंडस्ट्री में आया।
अच्छा।
सबसे पहले बेवफा बेकदर एक टी सीरीज़ का एक एल्बम आया, वो मेरा चला प्यार करता है, ये गाना उस दौर में चला था, टेप का ज़माना था, टेप वाला कैसेट।
अच्छा, टी सीरीज़ का। वाह! बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। जी, जी, जी। जी, जी।
फिर काम मिलते चला गया।
जी। ये त इतने अच्छे सुरीले आवाज़ के आप ये हैं। क्या आपने कोई प्रोफ़ेशनल ट्रेनिंग वगैरह भी लिया है या या आपकी क मतलब अच्छा।
सर मैंने प्रोफेशनल कोई ट्रेनिंग नहीं ली, लेकिन जो आज के दौर में जो ज़रूरी है, वो सब कुछ मैंने सीखा और सीखते रहता हूँ, क्योंकि ज्ञान जो है ना, ये मतलब अपार, ये महासागर है, इसका कोई अंत नहीं।
जी। हम्म हम्म। जी बिल्कुल।
आज भी मैं सीखता हूँ।
बिल्कुल।
अभी हाल फिलहाल में भीमा शंकर में था, एक फ़कीर जो है वो साधु बाबा कुछ एक तानपुरा पे गाना गा रहे थे, तो हम उनसे भी कुछ ट्रेनिंग लिए।
बिल्कुल। जी।
कभी मतलब कुछ ऐसे कलाकार मिलते हैं।
जी।
देखिए मैं बड़ा मतलब मैं नेचर प्रेमी आदमी हूँ और ज़मीनी स्तर पर मैं सबसे जुड़ के रहना चाहता हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल। जी। रुपेश जी, सुना है आप कभी स्कूल नहीं गए और परीक्षा में शिक्षक ही आपकी कॉपियां लिख दिया करते थे। क्या ये क्या है, क्या एग्जैक्टली क्या है ये? ये आपके मुंह से हम जानना चाहेंगे क्योंकि आप एक कलाकार हैं और आप खुले तरीके से बातों को करते हैं।
देखिए, ऐसा नहीं कि हम स्कूल नहीं गए, हम स्कूल जाते थे।
जी। हाँ हाँ।
पढ़ाई में भी मेरा मन ठीक ठाक लगता था, लेकिन कहीं ना कहीं पढ़ाई से ज़्यादा मेरा संगीत में रुचि था।
जी। म्यूजिक्स जी बिल्कुल, संगीत।
तो <clears throat> मेरे दादाजी रिटायर हेडमास्टर थे हाई स्कूल के। हम जाते थे स्कूल और जितने भी हमारे गुरुजन हैं, जो भी टीचर हैं, वो भी देखते थे कि कलाकार है, चलो इसको बैठा के गाने सुने।
हाँ हाँ। जी। जी।
तो मेरे से लोग गाने सुनते थे, कोई इंस्ट्रूमेंट सुनते थे।
बिल्कुल।
और हम ना कुछ भी ज़्यादा पढ़ते हुए क्लास नहीं भी जाते थे तो भी पूरे स्कूल में पॉपुलर हम ही थे।
बिल्कुल। वाह।
मेरा जलवा था वहाँ पे, सादी भाषा में बताऊँ तो।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
और पढ़ाई में मेरा बहुत इंटरेस्ट था, लेकिन हमने यही सोचा कि बहुत ज़्यादा पढ़ भी लेंगे तो हमारा ये संगीत ना गड़बड़ हो जाए, इसीलिए हम संगीत में ज़्यादा ध्यान देते थे।
हाँ। जी जी।
हालांकि ये भी तो हाँ कि यही करना है, यही करना है।
यानी आपने शुरुआत से ये डिसीजन ले लिया था कि आपको संगीत में ही जाना है। वाह! ये किस किस उम्र में आपने ये अपने आप को आइडेंटिफाई किया?
कुछ उस समय मेरा उम्र होगा बीस साल होगा लगभग,
बीस साल, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा।
अठारह बीस साल।
हम्म।
तो यही करना था। ऐसे भी तो संगीत भी तो माँ सरस्वती की ही साधना।
बिल्कुल बिल्कुल।
माँ सरस्वती के हाथ में एक हाथ में पुस्तक है तो एक हाथ में वीणा है, वीणा पुस्तक धारिणी माता है।
बिल्कुल। वीणा, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो हमने उनके जो वीणा है इस पार्ट को पकड़ा और पढ़ाई भी हमने की, ठीक ठाक किया, पढ़े अच्छे से।
जी। जी जी।
टीचर कभी हमारी हेल्प भी करते थे लिखने में कि चलो कलाकार है थोड़ा इसको मदद कर दो, चलो अच्छी बात है।
हम्म हम्म। होता है बिल्कुल। एक सॉफ्ट कॉर्नर होता है, संगीत से सबको प्रेम होता है।
हाँ बस संगीत से बहुत काम हो जाता है, बहुत चीज़।
कुछ लोग गा सकते हैं, कुछ लोग बिल्कुल, कुछ लोग गा सकते हैं, कुछ लोग सुनना पसंद करते हैं, उसमें बहुत मदद हो जाती है।
जी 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 जी।
जैसा कि जानकारी के हिसाब से आप तीन हज़ार गाने गा चुके हैं और अलग-अलग उन्नीस भाषाओं में गा चुके हैं। हम चाहेंगे कि हमारे इस इंटरव्यू को भी आप पूरी तरह से म्यूजिकल बनाते चलें और उनमें से कुछ-कुछ जहाँ-जहाँ आपको लगे कि आपकी कोई ऐसी चीज़ें हैं जो जनता लोगों के सामने भी एक पेश कर सकें, तो दो दो लाइनें अगर संभव हो तो।
देखिए, इसमें भी एक कहानी है।
जी।
मेरे लाइफ में बहुत कहानियाँ हैं।
जी।
हम भागलपुर यूनिवर्सिटी में जब हम ग्रेजुएशन कर रहे थे, मैंने इंग्लिश से ग्रेजुएशन किया था उस समय, तो एक हमारे इकबाल सर थे, हमें पढ़ाते थे वो, उनका नाम ले रहा हूँ, जहाँ भी हैं मैं उनको प्रणाम कर रहा हूँ कैमरे के माध्यम से।
जी। जी। जी।
उन्होंने एक चैप्टर पढ़ाया था फोनोटिक्स, फोनोलॉजी।
जी। जी।
तो फोनोलॉजी में क्या था कि how to pronounce a word, word का कैसे उच्चारण किया जाए।
correct. जी।
तो उन्होंने बताया था जेड साउंड होता है, एस साउंड होता है, कल कल, ये सब।
जी।
चूँकि हम तो बिहार झारखंड वाले, हम तो ठेठी देहाती आदमी थे, ये चीज़ हम उनसे सीखे।
बिल्कुल, बिल्कुल।
और उन्होंने रोमन मुझे सिखाया लिखने की, कोई चीज़ को रोमन में कैसे लिखते हैं। जैसे IDTV indradhanush में आपका स्वागत है, I D T V I N D R A D H A N U S H, but वो लैंग्वेज अब भी नहीं चलता। आज ये लैंग्वेज जो है व्हाट्सअप और फेसबुक सोशल मीडिया में कॉमन हो गया है।
जी।
ये चीज़ हमने सीखा। तो जैसे हमें कोई साउथ के गाने मिलते थे तो हमें बताते थे, अब जैसे नामदि निन्नू पुलचिंदी गानमयी वेणु गानमयी ना प्राणमयी, उन्होंने बोल दिया, मैं कैसे लिखूं?
जी।
तो नामदि N A M A D I नामदि निन्नू N I N double निन्नू पुलचिंदी P U L S C H I N D I, ये हमने रोमन में लिखा। देन उसके राइटर हमें बताते थे कि this is the meaning of the word.
जी, जी।
और जहां तक रहा सुर का सवाल, तो सुर जो है इसका तो कोई भाषा नहीं होता है, संगीत का कोई भाषा नहीं होता है, ठीक है।
नहीं होता है, बिल्कुल। बिल्कुल।
अब ल सूर्याणु चंद्राणु मगदा मोर फंदा नंबोदि गष्टाकण कांगड़ो दी कष्टाकण ए हे ऐसे शब्द। अब इस पे कुछ फॉर एग्जांपल अभी मैं आपके कैमरे के सामने कुछ लाइव बता रहा हूं, चलिए कुछ लाइव बता रहा हूं गा करके, क्रिएट करके, क्योंकि ये क्रिएशन है।
जी। जी। जी, बिल्कुल।
क्रिएशन में क्या होता है, जैसे हम्म, ला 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 ला, सपोज एक सुर हो गया।
जी।
अब इस पे हमने एक राइटर साहब हैं ऐसे जिनको बैठाया कि भैया आपको शब्द इस पे लिख दीजिए, तो उन्होंने लिख दिया तुमसे नजर जो मिली, ला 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 ला, तुमसे नजर जो मिली आशना छाने लगी, एक बन गया।
जी, बिल्कुल। वाह!
अब इसी धुन पे यदि आप कुछ भोजपुरी बना रहे हैं, ठीक है ना, तोहरा से प्यार तो हम दिल से करीला हो, कुछ भी, कुछ नागपुरी लैंग्वेज में लिख दीजिए।
जी, जी। वाह!
संगीत की कोई बात, हालांकि ये गाना मैंने गाया, विजय कुमार जी हैं, बड़े ही अच्छे विद्वान आदमी हैं, हालांकि वो अधिकारी हैं झारखंड में, हमारे करीबी मित्र हैं, तो उनका लिखा हुआ गज़ल मैंने गाया था।
जी। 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 जी, जी।
तो ऐसे ही रिश्ते बने चले जाते हैं, गाने बनते रहते हैं और हर लैंग्वेज में गाना होता है और संगीत की कोई भाषा नहीं होती।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। वाह! बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो अभी जैसा अ, कि देख रहे हैं कि आप के झारखंड आने का मकसद भी कुछ है, है ना?
जी।
तो उसके बारे में भी हम लोग जानना चाहेंगे कि इतने सालों का जो एक्सपीरियंस आपका बॉलीवुड का और साउथ के फ़िल्मों का या अलग-अलग 19 लैंग्वेज में जो आपने गाने गाए हैं, वो सारे एक्सपोज़र आप किस तरह से आके झारखंड को वापस देने की अ, सोच है, क्या ऐसा आपने प्लानिंग किया है? उसके बारे में थोड़ा प्रकाश डालेंगे तो बड़ा अच्छा लगेगा।
देखिए, मेरा झारखंड से लगाव शुरू से रहा है और झारखंड रत्न भी मैं रह चुका हूँ।
जी।
झारखंड राज्य सरकार ने भी मुझे उचित सम्मान दिया था एक समय में, और आज भी कभी कुछ ऐसा उनका कार्यक्रम रहता है तो हमें बुलाते रहते हैं। वो आर्टिस्टों का बड़ा सम्मान करते हैं लोग।
जी।
और झारखंड में तो इतने अच्छे अच्छे कलाकार हैं, बस उन्हें प्लेटफॉर्म नहीं मिला है।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो अभी जो आपका कार्यक्रम के माध्यम से बता रहे हैं, एक हज़ारीबाग में जो A R N S S production का जो कार्यक्रम है, जो हमारे संजय सोलंकी जी करा रहे हैं, और आपकी I D T V भी तो मीडिया पार्टनर है, आप लोग खुद ही सपोर्ट कर रहे हैं।
जी। जी, बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल।
और I D T V हमेशा से हर कलाकारों को, हर तरह के लोगों को, जो भी साहित्य, संगीत, शिक्षा जिस भी लाइन से हैं, चूँकि I D T V का मकसद ये जो आप देख रहे हैं ना, जीवन के रंग खबरों के संग, ये सात रंग, one two three four five six seven, तो खबर के साथ साथ ये इंद्रधनुष के हिसाब से सात इसके रंग हैं।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल। इंद्रधनुष। जी। जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
जिस क्षेत्र से लोग आए हैं उन्हें I D T V तो प्रमोट करती है, इसीलिए आप लोग भी झारखंडी कलाकारों को प्रमोट कर रहे हैं S R N S S production के साथ मिलकर।
ji. जी।
तो देखिए, इसके लिए मैं कुछ ऐसी चीज़ें बोलूँगा जो थोड़ी कड़वी भी हो लेकिन सच है।
हुँ, हुँ। जी।
आज के डेट में सबसे बड़ा चीज़ है टैलेंट।
जी, बिल्कुल।
टैलेंट का कोई शॉर्टकट नहीं है।
सही बात है।
फॉर एग्जाम्पल, आप इतना अच्छा एंकरिंग कर रहे हैं, आप बोले हमें एंकरिंग करने तो हमें एंकरिंग नहीं आती क्योंकि वो मेरे में टैलेंट नहीं है, हम गाना ही गा सकते हैं।
नहीं। जी, जी।
तो यदि झारखंड के अच्छे जो भी कलाकार हैं, जो अच्छा गाते हैं, जिनको कमांड हो अपने आप पे, सबसे पहले वही इस टैलेंट हंट शो में भाग लें, ताकि आप यहाँ से निखरेंगे, आपको जो है संवारा जाएगा IDTV के द्वारा, A R N S S production के द्वारा।
जी। जी। जी।
और जैसे ये मीडिया के द्वारा जब आपको दिखाया जाएगा लोगों के बीच में और आप टैलेंटेड होंगे तो ही पब्लिक आपको अपनाएगी, क्योंकि पब्लिक का कोई शॉर्टकट नहीं है।
जी।
तो ऐसे कलाकार जुड़े जिनको फुल कॉन्फिडेंस हो।
और यदि नहीं है तो जिस क्षेत्र में है आप उसी क्षेत्र में आगे बढ़ें। पहला चीज।
जी।
रहा सवाल फिल्म इंडस्ट्री का, हमारे ज़माने में फिल्म इंडस्ट्री में कोई किसी को काम ऐसे नहीं देता था, बहुत संघर्ष करना पड़ता था और वहाँ तक पहुँचना भी मुश्किल है।
बिल्कुल।
आज के दौर में सोशल मीडिया है, सोशल मीडिया के माध्यम से आपको पूरा दुनिया देख रहा है। ये यूट्यूब या जो भी है, ये सब वरदान है हम सभी कलाकारों के लिए।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो कल जो मैं आ रहा हूँ कार्यक्रम में, मैं आप लोग को सुनूंगा और कुछ होगा तो मैं आपको सजेशन भी दूंगा उस कार्यक्रम में भी।
हम्म।
और टैलेंटेड आर्टिस्ट जुड़ें, और यदि आप आगे बढ़ते हैं तो मेरे तरफ से, मैं भी आज एक घोषणा कर रहा हूँ यहाँ पे कि मैं कुछ बड़े-बड़े प्रोडक्शन हाउस का काम कर रहा हूँ एज ए म्यूज़िक, जैसे तिवारी प्रोडक्शन है, जेड सीरीज़ भक्ति है, टी सीरीज़ भी है।
जी। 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 जी।
तो वहाँ जहाँ भी संभव हो पाएगा हम ये कलाकार को वहाँ पे मौका देने का प्रयास करेंगे।
जी। जी, बेसिकली ये टैलेंट हंट है जिसमें आप शिरकत करने आए हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, तो इसमें एक और अंतिम सवाल के साथ मैं आपको ये करूंगा कि अभी तक जो आपने गाने गाए हैं वो कौन-कौन ऐसे फिल्मों में जो कि हम सब ऑलरेडी देख चुके हैं, ऐसे कुछ चुनिंदा गाने?
देखिए, जैसे कि मेरा एक गाना एक बेवफा से दिल काफ़ी चला था।
जी।
उसके बाद हमने विभिन्न इंडस्ट्री में काम किया।
जी।
जैसे एक बार गुजराती एक फिल्म आई थी जय विजय, वो गाना सुपर हिट गाना था।
हाँ, हाँ।
आज मतलब पूरे गुजरात में वो गाना बजता है।
जी। जी।
मैं झारखंडी, लेकिन मैंने कभी भाषा को अपना ये नहीं समझा, संगीत से मैं जुड़ा रहा बस।
हाँ, हाँ, हाँ। नहीं, रुकावट नहीं बना भाषा, बिल्कुल।
अब इसे फूल ने भूल्यो बहार ने भूल्यो, आबले चमकता चांद ने भूल्यो, तुझ मुखनी भी माया लागे, दिल दौलत बिसरी गयो, चांद चमक बिसरी गयो। एक ये चला था। और आपने एक सुना ही था, एक बेवफा से दिल कितना प्यार करता है। फिर एक फिल्म आई थी बेनी एंड बबलू, राजपाल यादव एंड रिया सेन उसमें थे।
जी।
उसमें पुराने गाने का एक रीमेक बना हुआ था, चेहरा क्या देखते हो, दिल में उतर कर देखो ना, दिल में उतर कर देखो ना, यह आया था।
जी।
फिर उसके बाद मेरा गाना था, हम्म, मेरा हाल दिल जो है जाने तू ना जाने, ओ जाना पास आके मैं कह ना सकूं, जीऊं कैसे तेरे बिना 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 बिना, बजे कोई वीणा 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 वीणा, तेरे बिना जिया जीना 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 कोई सजा।
ऐसे करके काफ़ी गाने हैं हमारे। और हम बस एक ही चीज़ जो हम अपनाते हैं, हमने जैसे आज एक गाना गाया, मैं इसे भूल जाता हूँ, कल सोचता हूँ कि कल क्या गाना है,
जी, जी। जी। जी, नई शुरुआत।
नई शुरुआत।
जी।
क्योंकि देखिए सर टाइम कम है, कम टाइम में कुछ अच्छा करना है।
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
क्योंकि गाना जो है, गाने के लिए शरीर में जान भी होना चाहिए, प्रैक्टिस भी होनी चाहिए, आपके गले में जो है सब कुछ मतलब प्रकृति का साथ होना चाहिए।
जी। जी, जी। बिल्कुल।
तो शॉर्ट टाइम में हमें आगे बढ़ना है, कुछ करना है, इसीलिए निरंतर लगे रहिए।
बिल्कुल, बिल्कुल।
मैं सोचिए कि नौ बजे खाना खा के सोना है, नहीं, जैसे बॉर्डर पे हमारे आर्मी बंदूक लेके तैयार रहते हैं ना, वैसे ही ये संगीत भी है, यहाँ लगा रहना पड़ेगा।
बिल्कुल। जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल। बड़ा अच्छा लगा आपसे बातचीत करके और मैं अपने दर्शकों को ये भी बताना चाहूँगा कि अ, Rupesh Mishra जी ने काफ़ी स्ट्रगल किया बिकॉज़ क्योंकि उस समय उतने साधन नहीं थे और इन्होंने अपनी मेहनत से ये मुकाम हासिल किए। लेकिन हमारे दर्शकों को में जो यंग यंगस्टर्स हैं जितने भी, उनको आज ये प्लेटफ़ॉर्म मिल रहा है, वो इसके फ़ायदे उठाएँ और अपने-अपने टैलेंट्स और अपने-अपने कला को एक अंजाम और मुकाम देने की अ, प्लेटफ़ॉर्म को इस्तेमाल करें। इसी के साथ हम सब आपका भी धन्यवाद करते हैं, दर्शकों का धन्यवाद करते हैं।
बिल्कुल, और एक चीज़ मैं कहूँगा, चूँकि मैं झारखंड में हूँ और मैं मुख्यमंत्री जी से मिलूँगा तो मैं उनसे भी बोलूँगा, झारखंडी कलाकारों के लिए सरकार को एक अच्छा प्लेटफॉर्म देना चाहिए, ताकि यहाँ के कलाकार जो हैं उनका मनोबल बढ़े।
जी। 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 देना चाहिए, बिल्कुल। जी।
क्योंकि झारखंड बड़ा ही प्यारा स्टेट है और एक छोटा सा स्टेट है, और यहाँ इतने अच्छे अच्छे कला, मेरे भी काफ़ी मित्र हैं, नंदलाल नायक मेरा बहुत अच्छे दोस्त हैं वो लोग, तो काफ़ी यहाँ पे ऐसे कलाकार हैं जो मतलब इतना अच्छा परफॉर्म करते हैं।
जी। जी। हुँ। जी। जी, जी। जी।
चूँकि मैं भी कला संस्कृति डिपार्टमेंट से काफ़ी टाइम जुड़ा रहा हूँ यहाँ पे 2008 में, तो मैं सरकारी जो कार्यक्रम होते थे उसमें मैं हमेशा जाता था, तो मैं लोगों को सुना हूँ।
जी। जी। झारखंड में, जी।
हाँ, तो उन्हें मौका सरकार ज़रूर दे।
बिल्कुल।
और अभी जो फ़िलहाल सरकार बन गई, बधाई हो हेमंत सोरेन जी को। और इस बार फिल्में जो भी झारखंड में बने, आप भी फिल्मों को सब्सिडी दें और ऐसा कुछ नियम बनाएं कि कोई भी बॉलीवुड वाले यहाँ फिल्म बनाने आते हैं तो कम से कम उसमें 50% कलाकार हमारे झारखंड के कलाकार हों।
हुँ, हुँ। जी। जी। स्थानीय हों। जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
बस ये मेरा डिमांड है मुख्यमंत्री जी आपसे।
जी, जी। इसी के साथ धन्यवाद।
धन्यवाद।